तो आज हम स्टार्ट करते हैं अपना नया टॉपिक जिसका नाम है Reflex Action and Reflex Arc इससे पहले हम टॉपिक के साथ आगे बढ़ें सबसे पहले Recall Test कर लेते हैं आपको पता ही है हमारा recall test based होता है हमारी सारी पिछली classes के topics में जो भी हमने पढ़ा होता है उनकी उपर तो यह आपके सामने कुछ questions है आप सबसे पहले वीडियो को pause कर ले और इन सारी questions को अच्छे से पढ़ करें जो भी आपको लगता है correct option है उसको अपनी copy में लिख ले I hope आपने उन तीनों सवालों के जवाब अपनी copy में लिख ले होंगे अब इन दो सवालों के लिए भी आप वीडियो को pause करें और इसके answers जो भी आपको लगता है correct है अपनी copy में लिख ले हैं इसके बाद हम इसके answers को check करेंगे answers आपके सामने है question number 1 का correct option है option B question number 2 का correct option है option D question 3 का correct option है option C question 4 का correct option है option C and question 5 का correct option है option C I hope कि आप सबने mostly 515 लाया होगा और हमेशा कोशिश करें कि recall test में आपके 515 ही आए और ऐसा तब ही होगा जब आप अपने पिछले classes के बारे में जो भी आपने पढ़ा है उसको अच्छे से revise कर के आएंगे